हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? तो आज हमारा टॉपिक है जिसका नाम है हमारा IPR. IPR stand for the interpersonal relationship. IPR क्या होता है हमारा? Interpersonal relationship. ये क्या होता है? कनेक्शन बिटवीन होता है टू और मोर पर्सन, दो या दो से ज़्यादा पर्सनस के बीच में कोई भी कनेक्शन होना उसको हम क्या बोलते हैं? Interpersonal relationship. एग्जाम्पल के तौर पे जैसे नर्स और पेशेंट के बीच का रिलेशनशिप, टीचर और स्टूडेंट्स के बीच का, फैमिली मेम्बर्स के बीच का रिलेशनशिप, तो वो क्या है हमारा IPR है। ठीक है, आप समझ गए IPR. IPR क्या होता है हमारा? एक तरह का कम्युनिकेशन होना या कनेक्शन होना किसी भी दो या दो से ज़्यादा पर्सनस के बीच में। अब आता है हमारे पर्पस। मेनली क्या होता है IPR किसके बीच में होता है? हमारे नर्स और पेशेंट के बीच में। हॉस्पिटल में किस में होता है? हमारे नर्स और पेशेंट के बीच में, नर्स और उसके फैमिली मेम्बर्स के बीच में हो सकता है, नर्स और डॉक्टर के बीच में, तो उसको हम क्या बोलते हैं? IPR बोलते हैं। IPR के पर्पज़ क्या है, क्यों हम IPR मेंटेन करते हैं? Promoting of the community living. जिस कम्युनिटी के अंदर हम रह रहे हैं उसके लिविंग स्टैंडर्ड को इंक्रीज़ करने के लिए, प्रमोट करने के लिए हम क्या करते हैं? IPR मेंटेन करते हैं। Promoting of the positive things, कि जी ज़्यादा से ज़्यादा जो पॉजिटिव थिंग्स है उनको क्या कर सके, प्रमोट कर सके। अब कोई पर्सन है जिसके साथ हम बातें कर रहे हैं, अगर उसके माइंड में कुछ भी नेगेटिव थिंग्स है वो हमसे शेयर करेगा तो हम क्या करेंगे, उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देंगे। तो इससे हम क्या करते हैं, पॉजिटिव थिंकिंग को प्रमोट करते हैं। To build a healthy society, एक हेल्दी सोसाइटी को बिल्ड करने के लिए अगर पर्सन सबके साथ अच्छे से कम्युनिकेट करेंगे तो उनके अंदर का जो स्ट्रेस वगैरह है वो क्या हो जाएगा, ईजिली रिमूव हो जाएगा, जिससे क्या होगी, एक हेल्दी सोसाइटी बिल्ड हो जाएगी। To achieve the aims of the organisation, हमारे ऑर्गेनाइजेशन के क्या एम्स हैं, क्या पर्पज़ है, किस वजह से हम काम कर रहे हैं, उसको एम को पूरा करने के लिए हमें क्या करना होता है, IPR मेंटेन करना होता है। To collect the data of the patient, hospital में किसी पेशेंट का डाटा कलेक्ट करना है तो उससे पहले हमें उससे IPR मेंटेन मतलब कम्युनिकेशन मेंटेन करना होगा। To reduce the anxiety of the patient, इससे हम क्या कर सकते हैं, पेशेंट की एंजाइटी को भी रिमूव रिड्यूस कर सकते हैं। To find out correct diagnosis, अच्छे डायग्नोसिस का, एक्यूरेट डायग्नोसिस का पता हम इससे लगा सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारी फेजेस। हमारी IPR की कितनी फेजेस है? हमारी फोर फेजेस हैं। Pre interaction phase, orientation phase, working phase and termination phase. कितनी फेजेस है हमारी? Four. Pre interaction, orientation, working and termination phase. तो प्री इंट्रैक्शन फेज कौन सी होती है? हमारी फर्स्ट फेज है। इसमें क्या होता है, प्री इंट्रैक्शन मतलब अभी तक हम पेशेंट से हॉस्पिटल के अंदर होते हैं मेनली, अभी तक हम उस पर्सन से क्या नहीं हुए हैं, इंटरेक्ट नहीं हुए हैं, हमें सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन मिली है कि ऐसे ऐसे कोई पर्सन हमसे मिलने आ रहा है, हमें उसको क्या करना है, गाइड करना है, उसकी प्रॉब्लम्स को सोल्व करना है। तो वो हमारी क्या होती है, प्री इंटरेक्शन फेज। सेकंड है हमारी ओरिएंटेशन फेज। ओरिएंटेशन फेज में क्या होता है, हम उस पर्सन से फेस टू फेस मीटिंग करते हैं, उससे आई कॉन्टैक्ट करते हैं, उसकी प्रॉब्लम्स को सुनते हैं, उसके अकॉर्डिंग उसको हम क्या करते हैं, गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं या फिर उसको हम सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। थर्ड फेज आती है हमारी वर्किंग फेज। वर्किंग फेज में क्या था, जैसे ही पर्सन हमसे ओरिएंटेशन फेज में मिला, हमने क्या किया, उसका डायग्नोसिस किया, उसकी प्रॉब्लम्स का पता लगाया। तो वर्किंग फेज में हम क्या करेंगे, उसको वर्क करेंगे कि कैसे हम पर्सन की प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, उसके रिगार्डिंग हम प्लान्स बनाएंगे, उन प्लान्स पे वर्किंग फेज में हम क्या करेंगे, अपना एक्ट करेंगे। फोर्थ आती है हमारी टर्मिनेशन फेज। टर्मिनेशन फेज में क्या हो गया, पर्सन की प्रॉब्लम सोल्व हो गई है। फॉर एग्जांपल हॉस्पिटल में आया था, हॉस्पिटल में आने से पहले हमने जो नर्स है उसको क्या कर दिया था, इन्फॉर्म कर दिया था कि आपके पास ऐसे ऐसे पेशेंट आने वाला है। तो नर्स को बेसिक इन्फॉर्मेशन मिलती थी, वो तो क्या होगी, प्री इंटरेक्शन फेज, अभी वो पेशेंट से मिली नहीं है, बस बेसिक इन्फॉर्मेशन है। सेकंड ओरिएंटेशन फेज, पेशेंट आया, नर्स से मिला, नर्स ने उससे कम्युनिकेट की, उसकी प्रॉब्लम का पता लगाया, फिर उसने प्लान्स बनाए। थर्ड थी वर्किंग फेज, जो प्लान बनाए थे उनको वर्क के लिए फंक्शन में लेके आई, केयर प्रोवाइड की, मेडिकेशन दी। फोर्थ आ जाते हैं हमारे टर्मिनेशन फेज पर नर्स ने जो वर्किंग फेज में अपना वर्क किया था उससे पर्सन क्या हो गया, ट्रीट हो गया, हेल्दी हो गया है। अब पर्सन क्या चला जाएगा, टर्मिनेट होकर डिस्चार्ज लेके हॉस्पिटल से चला जाएगा। तो ये हमारी क्या थी, आईपीआर की फोर फेजेस। अब आते हैं बैरियर्स। कौन कौन से ऐसे बैरियर्स, बैरियर्स का मतलब रुकावटें होती हैं जिससे हमारे आईपीआर के अंदर, interpersonal relationship के अंदर क्या आ सकती है, रुकावट आ सकती है। फर्स्ट हमारा मिसट्रस्ट, जो पेशेंट है या कोई मेंबर है, जो भी पर्सन है, हमसे क्या काउंसलिंग लेने आ रहा है या पेशेंट हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट लेने आ रहा है, उसको किसी डॉक्टर के ऊपर या नर्स के ऊपर क्या है, ट्रस्ट नहीं है। ट्रस्ट ना होने की वजह से अच्छे से वो क्या नहीं कर पाएगा, उससे आईपीआर मेंटेन नहीं कर पाएगा। Lack of awareness regarding needs, उसकी ज़रूरतें जो है उसके बारे में हम अवेयर नहीं है, पता नहीं है, इससे भी हम वो मेंटेन नहीं कर पाएंगे। लैक ऑफ इंटरेस्ट, उस चीज़ में हमारा क्या नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, हम पर्सन के अंदर रुचि नहीं दिखा रहे तो उसकी बातों को सुनेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं तो उसको सोल्व नहीं कर पाएंगे। लैक ऑफ नॉलेज, पर्सन जिस चीज़ के रिगार्डिंग हमसे नॉलेज गेन करने आया, हमें खुद नॉलेज नहीं है तो हम उसको कैसे गाइड करेंगे। लास्ट आता है हमारा इनइफेक्टिव कम्युनिकेशन, जो हम कम्युनिकेशन उससे कर रहे हैं वो उसके लिए इफेक्टिव नहीं है, पर्पसफुल नहीं है, तो अपने आप जो क्या हो जाएगा, कम्युनिकेशन बीच में टूट जाएगा, ठीक है।